हलो फ्रेंड सौगत है आपका आपके अपने यूटीब चैनल देशी बाइक्स में दोस्तो कुरोना वारस ने जहां पूरे देश और दुनिया को लोगडाउन में डाल रखा वहीं बहुत दिनों से आपकी कार और भाई भी बंद होंगे तो ऐसे मैं उनका खास ध्यान रखने ज़र दोस्तो तो इस वीडियो में मैं आपको ऐसे कुछ टिप्स बताने जा रहा हूँ जिससे आप अपने कार्स और पाइक्स का खासा ध्यान रख पाएंगे साथी साथ उनका हिल्थ भी आप बढ़िया कर पाएंगे तो दोस्तो वीडियो को पूरा दिखिएगा तो आएए दोस्तो वीडियो को सुरू करते हैं दोस्तो टिप नमबर ये है कि अपने कार को हमेशा आप पार्ख कर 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 रखें किसे ऐसे जगा जहांपे सेड हो जो क πस कवर्ड एरिया हो साथी साथ अगर आपके कार में कोई क्रोम पार्ट है या रबर पार्ट लगा है तो वो नहीं उसका रंग फेड हो और नहीं वो जो रबर है वो क्रश्टी हो सु दोस्तो कोशिस यहीं करें कि आपके कार या बाय की जो फिउल टैंक है वो खाली ना रहे कम से कम उसमें आप हाफ टैंक तेल बरवा कर जotion रखए ताकि उसके उपर की जो हवा है वो कंडेंस हो करकर के आपके फिउल टैंक को अंदर यन रश्टी ना कर रिख उसमें जंग करना रखे अगर आपके गाड़ी में पार्किंग मोड का फीचर है तो उसे जरूर अन करके रखें लेकिन हैंड ब्रिक ना लगाएं यह कि हो सकता लंबे समय तक के लिए इसमें हैंड लगने से वह जैम हो जाए और उसके बाद फिर आपको परिशानी का सामना करना पड़ सक दोस्तों अगर आप अपने कार या बाइक को लंबे समय तक के लिए खड़े करते हैं तो उसका जो बैटरी है उसको डिसकनेट कर दे आप जिससे क्या होगा कि आपकी बैटरी डिस्चार्ज होने से बच जाएगी और अगर ऐसा नहीं करते हैं आप तो कम से कम 3 या 4 दिन मे एक बार अपने कार या बाइक को स्टार्ट करके आइडल पर एक या दो मिनेट तक छोड़ दे जिससे बैटरी कंटिनियू चार्ज होता रहेगा और इस प्राबलम से भी आप निजात पा सकेंगे दोस्तों एक बात का और आपको ध्यान रखना है कि आपके टायर में हवा का जो प्रेसर है वो कम नहों क्योंकि अगर कम प्रेसर में आप टायर को रखेंगे और आपकी गाड़ी लंबे समय तक के लिए खड़ी रहेगी तो हो सकता उसमें क्रेक्स आजाए टायर के बारी द फलैट होने से बच जाएगा तो यह थे कुछ टिप्स दोस्तों कार्स को लेकर आए हम लोग अब बाइक के बारे में बात करते हैं दोस्तों अगर बाइक की बात करें तो बाइक लिए भी यही रूर्स लागू होते हैं सबसे पहले आपको अपने बाइक को साफ करना उसे करके रखना है धो करके अच्छे से आप उसे ढख करके रखे अगर हो सके तो उस पे एक बार पॉलिस कर दे जिससे की बाइक का जो सर्फेस है वो स्मूथ हो जाएगा और उस पे डेस्ट पार्टिकल्स बैट नहीं पाएंगे दोस्तो जब भी आप बाइक को लंबे समय तक के लिए खड़े करते हैं तो उसे सेंटे स्टैट पर खड़े करके रखे जिससे की आपका जो फ्यूल का लेबल वो बैलेंस रहेगा और आपकी गाड़ी की सेहत भी अच्छी खासे बनी रहेगी दोस्तो अपने बाइक के टैंक को कम से काम आदा भर के रखे साती साथ उसका जो चैन है उसके जो स्प्रिंग्स है अपके जो लीबर्स है उन सभी को लिब्रिकेट करके रखे ताकि वो स्मूद रहे वो जैम ना हो ना ही हाड हो दोस्तो अगर लंबे समय तक के लिए अपनी बाइक को खड़े करते हैं तो उसमें अपने बाइक के डॉक्यमेंट को कभी न रखे क्योंकि हो सकता है वो खराब हो जाए तो इसलिए ज़रूरी यह है कि अपने बाइक से सारे डॉक्यमेंट को आप बाहर निकाल के ही रखे जिससे कि वो सेफ रहें साती साथ दोस्तो अगर आप बाइक को लंबे समय तक के लिए खड़े करके तो उसके बैटरी टेल्मिनल्स को भी निकाल दे जिससे कि बैटरी डिस्चार्ज ना हो और अगर ऐसा आप नहीं करना चाहते हैं तो फिर बाइक को तीन चार दिनों में एक बाइक स्टार्ट करके आइडल पर रख दें एक दो मिनट के लिए और नहीं तो फिर बाइक के गेर को लगा करके थोड़ा सा उसके जो रियर वीले उसको घूमने दें जिससे कि जो पूरा का पूरा इंजन का फंक्शन है वो काम करें और जितने भी फ्यूल्स है वो व वारिंटी पिरेड इस समय खत्म हो रहा है तो आप इस चीज की टेंशन ना ले क्योंकि बहुत सारे कंपनियों ने अपने वारिंटी पिरेड को बढ़ा दिया है कुछ महीनों के लिए जिससे की आप बाद में बे अपनी कार्स या बाइक का सर्विसिंग करा सकते हैं तो इ अच्छा नहीं होता है तो अगर आप इन टिप्स को फालो करेंगे तो हो सकता है आपके गाड़ी को कोई प्राब्लम नहां आगे सबूल कर चलके आपको लॉजप gosto के बास यस गाड़ी को चल आना चाहेंगे तो अगर ऐसे में आप इन टिप्स का इस्थमाल करते हैं तो ड जल्दी जल्दी मिलती रहें तो अगर कार चलाते हैं तो सिट बेल जरू पहनीगा और बाइक चलाते हैं तो हिल्मेट जरू पहनीगा तब तक के लिए जय हिन जय भारत